नमस्कार, Amar Ujala Uttar Pradesh देख रहे हैं आप। मेरा नाम है उत्कर्ष चतुर्वेदी और उत्तर प्रदेश में ढेर सारी गतिविधियां ऐसी हैं जो कि आप लोगों के बीच में कौतूहल से लेकर जानकारियों का विषय बन गई हैं। कई तस्वीरें आप देख रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं इस प्रदेश की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी की, भारतीय जनता पार्टी की। भारतीय जनता पार्टी में लोकसभा चुनावों की हार के बाद से बैठकों का मंथन का दौर चालू है, लेकिन समुद्र मंथन की एक कहानी थी ना, जिसमें सिर्फ अमृत नहीं निकला था, कहीं कहीं विष भी निकला था। अब ऐसा लग रहा है कि भाजपा की बैठकों में भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। देवरिया से एक तस्वीर सामने आई जहां मंच पर राज्य सरकार की मंत्री थी और कार्यकर्ताओं ने सम्मान लेने से ही इनकार कर दिया। कहा कि जब हारे हैं तो सम्मान किस बात का। देवरिया इकलौती तस्वीर नहीं है। भाजपा की ऐसी कई सारी बैठकें हुई, कई सारे इलाकों से, सहारनपुर से, बरेली से, देवरिया से, इसके अलावा इस प्रदेश के कई हिस्सों से जब बैठकें हुई तो कार्यकर्ताओं की नाराज़गी की तस्वीरें दिखी। हाय, ये जो नाराज़गी है ये आखिरकार क्यों है, इसके पीछे के कारण क्या हैं? हमारे वरिष्ठ सहयोगी हमारे साथ मौजूद हैं। सुधीर जी, सरकार और उससे ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी दोनों को लंबे समय से आपने कवर किया है। भारतीय जनता पार्टी के बारे में कहा जाता था बेहद अनुशासन, ढेर सारे चुनाव दिखे, कई बड़े बड़े लोगों के नाम टिकटों में कटते रहे हैं, लेकिन सार्वजनिक इस तरीके से विरोध नहीं दिखा। क्या एक हार ने भाजपा के उस पूरे अनुशासन के सब्र के बांध को तोड़ा है?
बिल्कुल, जो अभी चुनाव की प्रक्रिया जब शुरू हुई थी, अभी अभी के वाकये से आप इसको मत देखिए, इसको आप शुरू से देखिए। चुनाव जब से शुरू हुई थी, सबसे पहली आवाज़ जो है उठी थी बरेली में। बरेली में छतपाल गंगवार ने को भाजपा ने उम्मीदवार बनाया था। उन्होंने आठ बार के सांसद संतोष गंगवार पे खुलेआम आरोप लगाया था कि इन्हों ये जो है चुनाव में हमें सहयोग नहीं कर रहे हैं, हमारे खिलाफ प्रचार करा रहे हैं, हमारे खिलाफ। तो इस तरह की कई मामले आए थे। जौनपुर में इनको कृपा शंकर सिंह को बनाए जाने पे भी विरोध के स्वर उठे थे। इस तरह से जितने भी सांसदों की जगह में, जैसे श्रावस्ती श्रावस्ती में नृपेंद्र जी के लड़के को चुनाव लड़ाया गया था, पूर्व सांसद ने वहाँ वो आवाज़ उठाई थी। ऐसे तमाम प्रकरण हैं जो भाजपा के जो अनुशासन का दावा था उसकी पोल खोल रहे हैं। अब चुनाव बाद भी वो चीज़ अभी जारी है। अब तो लोग उग्र होकर के सामने खुलेआम कैमरे के सामने विरोध करना शुरू कर दिया है। तो कहीं ना कहीं भाजपा का जो अनुशासन का दावा है उस पर ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। इसको भाजपा को समझना चाहिए।
इस अनुशासन वाली बात पर एक दो विचार लेने के बाद एक बार मैं आपसे वो भी जानना चाहूँगा कि भाजपा की तमाम बैठकें हुई, एक रिपोर्ट तैयार हुई, आ, सरकार के स्तर पर भी एक बातचीत हो रही है, मंडलवार जो समीक्षाएं हो रही है उसमें क्या हो रहा है। लेकिन अशोक जी, जैसे अभी सुधीर सर ने भी कहा कि एक हार से पहले से कुछ बातें हो रही थी, हार ने उस आ, मतलब उन बातों को शायद और बढ़ा दिया, कैमरे के सामने सब कुछ हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी में क्या ये जो कार्यकर्ताओं का विरोध है, नेताओं का विरोध है, इस पर कार्रवाई ज़्यादा होगी या ये जिन बातों को लेकर हो रहा है आपको लग रहा है उस पर काम ज़्यादा होगा?
देखिए, अगर आप चुनाव से पहले देखेंगे तो सांसदों में और विधायकों में जो है आपसी जो उनके टसन थी वो खुलेआम सार्वजनिक हो रही थी। चुनाव के समय कार्यकर्ता भी अपनी नाराज़गी जता रहे थे, लेकिन उस समय ये कह करके उनको चुप करा दिया गया कि अभी चुनाव है और आपका पूरा सम्मान होगा, आपकी बात सुनी जाएगी। लेकिन जब जब चुनाव में इस तरह की शिकस्त हुई है तो भाई देखिए, जितना नेता आहत होता है उससे ज़्यादा कार्यकर्ता आहत होता है, क्योंकि वो फील्ड में काम करता है जा कर के। अब वो अपनी बात कह रहा है तो भाई स्वाभाविक सी बात है कि वो नाराज़गी तो जताई गई। तो कुल मिलाकर के मुझे नहीं लगता है कि पार्टी लेवल पे अगर कोई बहुत बड़ी कार्रवाई होने वाली है। अगर होना होता तो पहले हो गई होती। अब पार्टी केवल डैमेज कंट्रोल में ही जुटी हुई है।
पार्टी डैमेज कंट्रोल में जुटी है। अक्षय जी, अगर एक दर्शक के तौर पर इसको देखें कि मान लीजिए आप थोड़े से दूर हैं, आप इन तस्वीरों को देखते हैं तो क्या छवि बनती है? क्योंकि पार्टी विद डिफरेंस का नारा भी इसी पार्टी का है और उसमें इस तरीके की चीज़ों को दिखाई देना।
देखिए उत्कर्ष जी, कुछ चीज़ें आपने भी कही और कुछ चीज़ें सुधीर जी ने भी कही। मैं वहीं से शुरुआत करना चाहूँगा कि आप इसकी शुरुआत वहीं से देखिए जहाँ से चुनाव शुरू होता है। ये नाराज़गी आज की नहीं है, ये नाराज़गी तब की है। कई जगहों पर चाहे वो स्थानीय सांसद को लेकर के विरोध हुआ हो, चाहे वो स्थानीय कार्यकर्ताओं पदाधिकारियों की उपेक्षा करके पैरासूट प्रत्याशी उतारने का विरोध किया गया हो, उस समय किसी भी तरह से इसको अशोक जी ने जो कहा डैमेज कंट्रोल किया गया। बट अब चुनाव में जो परिणाम सामने हैं वो न सिर्फ सरकार, न सिर्फ बड़े नेताओं बल्कि कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों के भी धड़कन बढ़ाने वाले हैं, क्योंकि तुरंत उपचुनाव है दस सीटों पर और फिर विधानसभा चुनाव है। तो ये एक सही समय भी है जहां पर उनको आत्ममंथन करना चाहिए, जहां पर उनको लोगों की सुनना चाहिए। आपने जो कहा कि इस समुद्र मंथन का कुछ निष्कर्ष भी निकलना चाहिए। लगातार मुख्यमंत्री मीटिंग कर रहे हैं, लगातार बड़े पदाधिकारी भाजपा के आकर के बैठ के कर रहे हैं, लेकिन अगर कुछ लोगों पर जिन्होंने भी गलत किया या जिन्होंने भी विश्वासघात किया या जो भी किया, अगर कुछ कार्रवाई नहीं होती या नीचे के कार्यकर्ताओं की नहीं सुनी जाती है, तो मुझे लगता है कि फिर आगे भी ये नाराज़गी और बड़ा रूप ले सकती है।
आप कह रहे हैं नाराज़गी बड़ा रूप ले सकती है। अमृत जी, दो तीन चीज़ें जो अब तक हमारे सामने आई हैं। एक, इन तमाम बैठकों में और या जो कल भी हमने कैमरे पर देखा, कार्यकर्ता दो तीन बातें लगातार कह रहे हैं। एक, बोल रहे हैं कि हमारी सुनवाई नहीं हो रही। दूसरा, वो ये कह रहे हैं जिन जिसकी ओर अक्षय जी ने भी इशारा किया, एक सामंजस्य की कमी, जो अशोक जी ने भी कहा कि विधायक सांसदों में नहीं है। क्या आपको लगता है कोर्स करेक्शन होगा या फिर ये दिखाता है कि कितनी ज़्यादा गलतियां थी और ऐसी तस्वीरों से वो गलतियां और ज़्यादा अब दिखेंगी, ऐसी तस्वीरें और होंगी आगे?
देखिए, मैं तीनों ही लोगों की बात से इत्तेफाक रखता हूँ कि जो जो आपसी जो खींचतान की नौबत आ गई थी पार्टी के अंदर, वो आ गई थी, शुरू हो चुकी थी। लेकिन इसका जो सिलसिला था ना, वो टिकट बंटवारे से भी काफ़ी पहले का मामला था, क्योंकि ज़्यादातर कंडीशंस ये हुई कि इनके जो मिनिस्टर्स रहे, कैबिनेट मिनिस्टर्स रहे, यहाँ पे यूपी में जो है मिनिस्टर्स रहे, वो लोगों की रीच में नहीं हो पाए।
वो स्थितियां ये हो गई कि लोग अपनी समस्याओं को लेकर उनके पास जाना चाहते, यहाँ तक कि पार्टी के पदाधिकारी अपनी समस्या मंत्रियों के सामने नहीं रख पा रहे थे। वहाँ से शुरुआत हो चुकी थी। अंदर खाने जो है आपस में आ, सिर्फ डबल तो नहीं, अभी जो अब अब आ रहा है अमृत निकले ना निकले पता नहीं, लेकिन विष तो अभी सामने आ रहा है सब। जितनी भी बैठकें हो रही हैं, हर बैठक में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ इस तरीके कार्यकर्ता बता रहे हैं वहाँ पे जो लोग आ रहे हैं बातचीत करने के लिए कि भाई हमारी बात नहीं सुनी जा रही थी, मंत्री हमसे मिल नहीं रहे थे, हमको जो है अनदेखा किया गया। बहुत सारे लोगों ने ये कहा कि हम जब तब से पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं जब पार्टी का बहुत ज़्यादा कुछ रसूख नहीं था। स्थितियां ये हुई कि लोग अभी कई जगह ऐसा सुनने में, जब इलेक्शन के दौरान भी गया तो लोगों ने कहा कि हमने जीवन भर पूरा जीवन दे दिया, हम पट्टियां बिछाते रहे, हमने दरियां बिछाई, हमने कुर्सियां लगाई, लेकिन हमको तवज्जो नहीं दी गई। वही जो अभी कहा कि पैरासूट कैंडिडेट्स उतार दिए गए, तो पैरासूट कैंडिडेट्स को लेकर बहुत थी, मंत्रियों से मुलाकात नहीं हो पा रही है, लोग अपनी समस्याओं का समाधान नहीं ले पा रहे हैं पार्टी के साथ में। वो चीज़ें अब धीरे धीरे, जबकि अब अभी तक क्यों शांत थे, क्योंकि पार्टी और जो हमारी BJP जो पार्टी है वो संघ के उससे चलती है, पूरा अभी तक चलती आई थी। तो संघ उसमें क्या था, संघ का अपना एक डिसिप्लिन है, वो डिसिप्लिन कहीं ना कहीं BJP में भी था, लेकिन वो डिसिप्लिन का एक दायरा, एक सीमा होती है। जब आप चीज़ें लोगों के हाथ से निकलती निकलती हुई दिखती हैं, लोगों को लगता है कि हमारी समस्याओं का समाधान हो ही नहीं पा रहा है, तो फिर वो दायरे टूटते हैं। और इस समय, मौजूदा समय में जो एनालिसिस की जा रही है हार की, उसमें कहीं ना कहीं वो सीमाएं टूटती हुई, लोगों के वो बांध हैं जो बने हुए थे वो टूटते हुए दिख रहे हैं। और हर जितनी भी समीक्षा बैठकें हो रही हैं उसमें कार्यकर्ता खुलकर बोल रहा है कि हमारी बात नहीं सुनी गई, हमको तवज्जो नहीं दी गई, और यही इसी तरीके की सारी चीज़ें हैं। तो कहीं ना कहीं पार्टी भी अब ये धीरे धीरे मानने को तैयार हो रही है कि जो रूस जो आपका रूट लेवल पे जो कार्यकर्ता काम कर रहा था उसकी कहीं ना कहीं अनदेखी हुई है। मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं पार्टी इसको एड्रेस करेगी आने वाले टाइम में, अगर नहीं करेगी तो उनको शायद इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
न्यूज़ रूम की चर्चा इसलिए भी कर लेनी चाहिए कि अमृत बता देते हैं कि विष कितना निकला है और दो ओपिनियन भी आ जाते हैं कि हाँ आपने कहा और जो उन्होंने कहा कि कार्रवाई होनी होती तो पहले होती और एक आप कह रहे हैं। अब इनसाइडर वाली बात करते हैं, जो अनुभव है उसका भी लाभ ले लें, मतलब कंक्लूजन, उपसंहार बहुत ज़रूरी होता है किसी भी चर्चा में। बाहर जो हो रहा है वो हमने देख लिया सर, अंदर क्या हो रहा है? मंडलीय बैठकें हो रही हैं, ढेर सारी रिव्यू मीटिंग हो गई, कमरों के अंदर की तस्वीरें क्या है, कमरों के अंदर की कहानी क्या है, और वो आपसे बेहतर कोई नहीं बता सकता। उन तमाम बैठकों के बाद जितने फ़ोन आपके बजते हैं, हम ये तो नहीं बताएंगे किस किस के बजते हैं, लेकिन इसी न्यूज़ रूम में देखते हैं कि हर कोई अपनी पीड़ा या सुख दोनों बता रहा होता है।
देखिए, ऐसा है कि मामला तो बहुत पहले से था, जैसा अमृत भाई साहब ने कहा कि चुनाव के पहले से मामला है। इसमें सच्चाई ये है कि चुनाव के ठीक पहले छः महीने पहले संगठन में बदलाव हुए थे, जिला और क्षेत्रीय। भाजपा के लिहाज से कुल अंठानवे जिले हैं संगठन के लिहाज से, जिसमें से करीब अड़सठ जिलों में बदलाव किया गया था। उसमें कई जगह पुराने कार्यकर्ताओं को ही, जो लोग लगातार तीन तीन बार से रहे, उन्हीं को रिपीट किया गया। जो ज़मीनी कार्यकर्ता थे, जो मेहनत कर रहे थे, जो जैसा भाई साहब ने कहा, और उनको मौका नहीं दिया गया। तो विद्रोह अंदर अंदर विद्रोह तो उसी समय से पनपने लगा था। लोकसभा चुनाव में अनुशासन के नाम पे चुनाव जीतने के बाद उसको ठीक करने के नाम पे कार्यकर्ताओं को रोका गया। लेकिन अब स्थिति ये है कि जो भी बैठकें हो रही हैं चुनाव के बाद समीक्षा को लेकर के, कोई ऐसी बैठक नहीं है जिसमें विरोध न हो रहा हो। हर कार्यकर्ता अपनी अनदेखी की बात कर रहा है, हर कार्यकर्ता संगठन में जो बदलाव किए गए हैं उस पर सवाल उठा रहा है कि आखिर संगठन में किसी को अध्यक्ष बनाया गया, किसी को क्षेत्रीय अध्यक्ष बनाया गया, तो वो उसके मानक क्या रहे हैं, किस आधार पर बनाया गया और उस मानक में मैं फेल कैसे हूँ, इस बात की चर्चा हो रही है। दरअसल है क्या, इसकी वजह, मूल वजह ये है कि भाजपा जो पहले काडर बेस्ड कार्यकर्ता पे काम फोकस करती थी, वो पिछले अब इधर करीब एक दशक से भाजपा बदलती गई और उस बदलाव का कारण ये हुआ कि जो काडर बेस्ड राजनीति करने वाली भाजपा थी वो अब कारपोरेट कल्चर में ढलती जा रही धीरे धीरे। और उस, उस कारपोरेट कल्चर में हो क्या रहा है कि बाहर से आने वालों को तो, जो ग्लेबर से आ रहे हैं, जो कहीं से आ रहे हैं, तो उनको तरजीह तो दी जा रही है, काडर कार्यकर्ता कहीं ना कहीं पीछे छूटता जा रहा है और इसका खामियाजा भाजपा को इस बार पहली बार प्रत्यक्ष दिखने को मिला है।
ठीक है, अमृत जी इसमें कुछ जोड़ना चाह रहे हैं। एक सप्लीमेंट्री सवाल मैं आपसे लेकर फिर वहां जा रहा हूं, वो ये कि देखिए दो विचार आए, होगा क्या, बैठकें हो रही हैं, बैठकों से बातें आ रही हैं, लेकिन बातें वो जो होते हैं ना, दो तरीके के नोट्स बनते हैं। एक होता है जैसे हम संसदीय प्रणाली में देखते हैं कि एक चीज़ रिकॉर्ड पे जाती है और एक चीज़ रिकॉर्ड से विलोपित कर दी जाती है, कहा तो बहुत कुछ जाता है। ये किसी कार्रवाई में बदलेगा, इसकी परिणति कोई कार्रवाई होगी, कोई बदलाव होंगे, या ये सब कुछ विलोपित हो जाएगा, जो हो गया वो हमारी स्मृति में रह जाएगा बस?
बिल्कुल इस पे विचार हो रहा है, प्रदेश संगठन के स्तर पे भी और राष्ट्रीय स्तर पे भी। इस पे बड़े नेता इससे जो परिणाम आए हैं और जिस तरह से कार्यकर्ता कार्यकर्ताओं ने खुलेआम विरोध शुरू किया है, उसको लेकर के केंद्रीय संगठन और प्रदेश संगठन दोनों चिंतित हैं और इसको लेकर जरूर कोई ना कोई आगे कोई ठोस कार्य योजना सामने आएगी।
ठीक है, वो आएगी। हाँ, आप क्या जोड़ना चाह रहे थे?
मैं ये कहना चाह रहा था कि दो हज़ार बारह में जब अखिलेश की सरकार गई तो BJP सत्रह में तो सॉरी हाँ मैं थोड़ा डेट में कंफ्यूज हो गया।
बारह में आई, सत्रह में, सत्रह में
सत्रह में जब इनकी सरकार आई तो एक प्रांतीय स्तर के नेता ने, BJP के नेता ने उनकी हार का समीक्षा कर ली थी कि भी सपा के अंदर जो है आपसी खींचतान हो रही है इसलिए सपा हार रही है, तो भाई उनको अपना भी करना चाहिए। उन्होंने कहा कि प्रांतीय स्तर के लोगों को अपनी जिम्मेदारी लेते हुए जो है वो इस्तीफे दे देने चाहिए उनको, लेकिन अब अभी अगर मैं क्या ही कहूँ इसमें कि हम लोग सभी देख रहे हैं कि हार को जो है वो समीक्षा शुरू हो गई है, समय काफ़ी गुजर चुका है, लेकिन किसी ने अभी तक पार्टी में किसी ने अपनी किसी बड़े नेता ने अपनी जिम्मेदारी नहीं ली है कि भाई मैं अपनी जिम्मेदारी लेता हूँ इस हार की और इसका जो भी फिर फैसला होगा, जो संगठन का फैसला होगा, मैं उसके लिए तैयार हूँ। तो जिम्मेदारी लेनी चाहिए। हम हर जगह हर जगह एक्सपेक्ट करते हैं कि जब भी किसी से कोई गलती हो या कहीं कुछ ऐसी गड़बड़ होती है तो हम हर व्यक्ति से उम्मीद करते हैं, एक्सपेक्टेड रहता है कि भाई आप अपनी जिम्मेदारी लीजिए और उसके बाद में फिर सोचिए कि उस पर कैसे काम किया जाएगा। लेकिन अभी तक किसी ने जिम्मेदारी ली नहीं है। ये बड़ा हास्यास्पद है कि आप दूसरों की कमियों को कहते हैं कि आप जिम्मेदारी लीजिए, आप जिम्मेदारी लीजिए, आपके हार के कारण ये है। तो ठीक है, इस पर करना चाहिए BJP को।
बाहर जो कुछ दिख रहा है उस पर हमने बात कर ली, अंदर खाने क्या हो रहा है उसका थोड़ा सा इशारा तो मिल गया कि एक बदलाव होगा। बदलाव क्या होगा, कैसा होगा, Amar Ujala Uttar Pradesh पर वो भी लेकर आएंगे एक छोटी सी कहानी के साथ। जैसे कुछ कहानियाँ आई, इस चर्चा को विराम देते हैं। एक बहुत बड़े नेता एक ऐसी समीक्षा के लिए गए थे और कमरे के दरवाजे बंद होते ही उन्होंने सिर्फ एक लाइन कही। उन्होंने कहा कि यहाँ तो सब मुस्कुरा रहे हैं, लग रहा है हार से सब खुश हैं। और ये जो एक लाइन है ये भाजपा के अंदर का वो हिस्सा है जो अक्सर इन न्यूज़ रूम की जब आप ये चर्चाएं देखते रहेंगे तो धीरे धीरे से ढेर सारे किस्से उत्तर प्रदेश की सियासत में जो हो रहे हैं आपको देखने को मिलेंगे। ये चर्चा आपको कैसी लगी और भारतीय जनता पार्टी की इन तमाम गतिविधियों को देखते हुए जो विरोध हो रहा है, आपका क्या मानना है, कहाँ गड़बड़ हुई, क्या सुधार होगा नहीं होगा, जो भी आपके विचार हों कमेंट बॉक्स पे बताइए। और किस विषय पर आप जानना चाहते हैं कि अंदर खाने क्या हो रहा है, कमेंट बॉक्स पर वो भी लिखिएगा। और इस तरीके के वीडियो देखते रहने के लिए जुड़े रहिए Amar Ujala Uttar Pradesh के साथ। बहुत बहुत आप सभी का शुक्रिया अपना वक्त देने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।